हेलो दोस्तों दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये दही है। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही पहचाना। और दोस्तों आज हम बात करेंगे कि दही को अगर सर्दी का मौसम हो तो dahi ko garm karke खाया जा सकता है या नहीं, और अगर गर्म किया जाए तो इसे किस तरीके से गर्म किया जाए ताकि इसका जो गुणवत्ता है, जो इसका क्वालिटी है, जो टेस्ट है और जो इसके अंदर पाया जाना वाला विटा पाए जाने वाला विटामिन्स है, जो भी इसके अंदर गुण है वो भी प्रभावित ना हो, वो गुण बरकरार रहे और सर्दी में गर्म करके भी हम खा लें। तो इसे जो गर्म करने का सबसे बेहतर तरीका है वो आप एक बड़े बर्तन में पानी डाल दें, उसे गर्म कर होने दें, गर्म कर कर लीजिए। इसके बाद एक छोटा बर्तन उससे लें जिसमें दही डालकर और गर्म पानी के बीच में जब आप डालेंगे तो पानी गर्म होगा और इसके साथ साथ दही भी गर्म होगा। तो पानी जब पूरी तरह से गर्म हो जाए इसके बाद दही को उसमें डालना है और इसके बाद जो गैस का फ्लो है वो कम कर लेना है ताकि धीरे धीरे दही गर्म हो। और इस तरह से अगर आप गर्म करते हैं तो इसकी क्वालिटी में कोई फ़र्क नहीं होगा, ना टेस्ट में और ना ही इसके अंदर का जो विटामिन है उसमें उसको प्रभावित करेगा। और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बेजोड़ तरीका है ये गर्म करने का। और गर्म करके आप बहुत ही आसानी से इसे खाएंगे तो आपको सर्दी में दही जो ठंडा हो जाता है उसका असर नहीं होगा, खाने में भी कोई परिवर्तन, कोई क्वालिटी में परिवर्तन नहीं होगा। बहुत ही फर्स्ट क्लास आपको ये लगेगा, जैसे ठंडा में, मतलब जो ठंडा दही जैसे खाने में लगता है उसी तरह से गर्म दही भी खाने में लगेगा। क्वालिटी में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, बिल्कुल आप dahi ko garm karke खा सकते हैं। अब बात हम करेंगे कि क्या इसमें नमक डालकर खाएं या चीनी डालकर खाएं। तो दोस्तों दही में आप कोशिश करें कि नमक नहीं डालकर खाएं, इसलिए कि नमक डालने से क्या होता है, नमक डालने से उसका जो उसके अंदर जो कुछ विटामिन्स है वो प्रभावित होता है। तो कोशिश करें जहाँ तक संभव हो कोशिश करें कि दही के अंदर नमक डालकर नहीं खाएँ। कुछ लोग सब्जियों में भी खाते हैं दही डालकर, ये भी सही नहीं है। दही में नमक नहीं, आप अगर संभव हो तो वैसे ही खाएँ, लेकिन अगर वैसे नहीं खा सकते हैं तो थोड़ा सा हल्का सा आप चीनी डालकर खा सकते हैं। तो कैसा लगा ये जानकारी आप हमें ज़रूर बताएँ। और बताए गए वीडियो में बताए गए जानकारी बिल्कुल सटीक और सही जानकारी है। कई बुज़ुर्गों से लिया गया राय है इसमें। तो वीडियो देखने के लिए thank you very much. Thank you.